हेलो दोस्तो। वेलकम थेख वरी फेर तो आड़ अपनी चनल स्टडीस पीरियर देविच। दोस्तो आज मैं तो आड़ ली मैट्स पैडगों की दा पार्ट टू लेके हैं हैं। जेडी की अपनी PS स्टेट दे विच आउन वाली math पेडागोगी आजी ते एस तो पहला मैं एक लेक्च्च्वर पेडागोगी दा जेडी की math ना रिलेटेड ओ अपलोड कार चुके हैं जी ते ओस दे विच आपने काफी जेड़े काफी जुरूरी आपका कार चुके आज दे आपने जेड़े पार्ट टू होवेगा जी एदे विच भी आपने जेड़े इंपोर्टर क्वास्चन होणगे उसारे होणगे जी एस तो लाव दोस्तो इवी एस ते पंजाबी ग्रामर दियां वी वीडियो में काफी अपलोड का चुके हैं जी जेकर तो अनू ओना वीडियो तो कुछ हेल्प मिली आता तोस्तों योना नू जाके देख सकते हो जी ठीक है जी ता शिरुवात करने आज दे अपने क्वेश्चन हो जी हां जी दोस्तो आज दा अपना फर्स्ट क्वेश्चन है जी देर आर हाव मैनी जी जी देख्यो कीटि सियो देख्यों क्रवाई भी सीजी कोगनेटी अफ्टिव ते साइको ढूमेंसीह हो को अपनेटीव डूमेंसी दोस्तों और धूमेंसी जी दाओकि मैनी साइकोमोटर दोमेंसी जी घ्टाल मैंडी चुली है जेए जी चुछ इलाब बगलग्य क सारी यां psychomotor domain दे विचे आ जन्देने दोस्तो एता होगी domain दी घाल जी ठीका जी जे इस तो लावा दोस्तो bloom ने जेड़े एना ने cognitive domain दे विचे कई step हो भी दसे ने जेड़े की सिर्फ cognitive कोगनेटीव डोमेन दे भीच हुं देने जी स्टेप तां अफेक्टिव त्यूरूरी ने पेपर देविचे सुरप मुलूम में दोस्तुष पूअ जाय का बती सी पहले इन्हों नां फौर्म कर्की स्टेप गई सी त्यूरुअध देती प्रकाई ठाप जीचाले ना यह उन् कर सकते ठीक है पहला सिटाइप सीगा जी अन्द नौलेज सीगा नौलेज नू बाद वीच रिमेंबर दानाम देता सीगा भी सब तो पहला एक बच्चा जड़ा चीज नूँ अक्वायर करता है याद करता उस्टो दूझा स्टैप पाजी कॉंप्रीयेंशन काना मीइंज अं करिया। गेर मैंबर करिया। उसारी उसनो अप्लाई करके देख़गा जी। उसनो फॉर्थ स्टैप दे विछ दोस्तो जא झेडीयोने नॉलेज ही अप्ला घरिया। उनुं एनलाइजट करके देख़गा। बैन्ज नो तोढ़ एल्यूट करके देख दाजी सारे नुटीक है जी ए आई होब कि तोनों ए जड़े शेर स्ट अपने दोस्तों चंगीतरा समझाय होने जी चाल देजी अपने नेक्स्ट कॉस्चन बाल जी नेक्स्ट कॉस्चन दोस्तों अपना विचाओधा फोलिंग इस दा प्रोप्रिये लोगि कर्शन दोस्तों यूज्ञ नबड़ा चाढ़ भी बच्चे जयादा नहीं सिख्देजी तो यूजर्ण नबर 4 दे नाड़ भी बच्चे सिकने ता सीणी पर उन्याजादे नहीं सिख्दीने जिड़ेण साब लोग ने बिल्कुल सही मैथड़ होण गे जिए कर से क तेर्ट नुदस्टने की लेस दैना जा ग्रेटर दैना जी ठीक है जी यूजिंग यूजिए मैत्वर्ड दोस्तो यूजिंग डाइमेत्वर्ड होवेगा जी नेंस्ट क्वेचन दोस्तो अपना विच आप प्रामरी स्कूल इन्मेटिक्स करिकूल इस पर न्सी फ नाचिय फ्रेमवर्क जेड़ा 2005 वीच प्रफेसर यश्पाल दी कमेटे दे अंडर आया सी जी ते दे विच मैथेमेटिक्स नो लाके कुछ टॉपिक दसे गए सी के प्राइमरी स्कूल दे विच असी ए टॉपिक पड़ा साथ ने ओना दे विचो ही चार अप्षिन दे विचो जेड़ सांदे विच नहीं पड़ाओं दे ठीका जी ता एस दा एड़ा राइट अंसर होवेगा ऑप्षन नमबर वन होवेगा जी नेक्स्ट कॉस्चन है जी अपड़ा अकॉर्डिंग टुवेन हील थी ओफ जियोमेट्रिक थोट तो दोस्तो वेन हीलिक साइकोलोजिस्ट सीजी सुझना सब्सक्रिख दिन क graph टुट दृत सिज्चन नंतने सब्सक्राइब। सेकन्ड स्टेप पर अपना अजर्ण स्टेप अपना ऐनलीजेश्थ स्टेप होएक दूस्तो इनफॉर्माल्रेडक्शन एको पुछ होगाझ ते पिए स्टेटर दा जेड़ा पेपर टू आ ओस दे विच इन फॉर्माल डेड़क्शन ते फॉर्माल डेड़क्शन विच्छों ही कॉस्चन पुछे जांदे ने जी ते विजुलाइजेशन दोस्तों होंदा है कि जेकर असी बच्चे नूँ कोई सर्कल वगया रादी पि पता ला जांदा कि जेड़ा की राइट एंगल हुंदा उस दे विच इक नबबे डिग्री दा कोण हुंदा थे इक स्केर हुंदा उस दिया चारे साइड आ ते भी नबबे डिग्री दे कोण बन जांदे ने जी ठीका जी नेक्स्ट कॉस्चन है अपना इंडिविजुल अ आपका जेड़ा इंडिविजुल अटनेंशन क्यों नहीं देख सगधा चारे आप्चिना दे विचों जी जी में केसी जान दिया जी जेकर एक अध्य आपका दे मुरे क्लास बहुत ज़्यादा वड़ी होएगी ता ओ एकी के बच्चे नों टेंशन नहीं दे सगधा बीज नहीं पड़ा सथाथा जी मीज़ एक टीचर होवे ता उस दे अग्गे जे पंजाब चनी क्लास होवे ता उसनों पड़ा काफी मुश्किल हो जान दा जी ठीका जी ता एस दे विचेड़ा राइट अंसर होवेगा ऑप्शन नमबर वन मिन्स लार्ज क्लास होवेगा जी न जो तो छे दोस्तो पहला न सानुए पता होने चाहिए कि 4 तो 64 बने आए कि दा जी जेको दोस्तो आसी यहते मड़ा जातने आलाई है ता आसी जान दे आजी जेड़ा 64 यह 4 दा क्यूब है ते एही मेथड़ासी जेड़े नीचे आप्शन आज यह नहीं दे विच लगाउन जो 10 लिखा होया जी 100 दोस्तों 10 दा स्केर होंदाए जी 10 दी क्यूब नहीं होंदी ठीक है जी ता बचे ऑप्शन आपर 2 जी मेंज आप्शन आपर 2 ही साधा राइट अंसरो होगा जी चाल दे अपने नेक्स्ट क्वास्चन वाला विच इस दा फॉलिंग इस न नॉट एट टीचर डू अकॉडिंग एंची अफ दोस्तो नेशनल करेकर नूं फ्रेम वर्क दे अकॉडिंग एक टीचर आजी जड़ा भच्चिया नू की निक करवा सकता जी पहला जी रोट लर्निंग हो सकता जी ऑप्शन नुबर टू दे विच एक्टिविटी या ता बिल्कुल बच लिख्या होया जी एक टीचर बच्चे नू रोट लर्निंग जा रिमेंबरिंग नहीं करवा जी रोट लर्निंग मीज एक टीचर आज एड़ा भच्चे नू कदे वी रक्टे नाल निपड़ा उन दा उसनू रट्टा नहीं लब ओंधा जी ठीक है जी ता आप्शन नमबर एवरी रीचनल एक्सप्रेशन इज इए पॉलिनॉमीनल नवर फोलिनॉर्मियद न च्क३ल न deber नहीं होना चाएदा अधिक जीरो तो इलावा कोछ भी 2, 3, 4, 5 कोछ भी हो साधा परन्तु डिनोमेनेटर 0 नहीं होना चाहिए जैकर डिनोमेनेटर 0 आता ओएक रेशनल नंबर नहीं होवेगा जी ठीक है जी ता एवरी पोलिनोमेन इजे रेशनल एक्सप्रेशन जुरूर हुन दै जी ता जेडा बानना है साधा मेंज ऑप्शन नमबर वानना है साधी बिल्कुल क्रेक्ट होवेगा जी जेड़ी ऑप्शन नमबर टू है दोस्तो एवरी रेशनल एक्स्प्रेशन इस ये पॉलिनॉमिनल एफ हुंदिया जी परन्तु कंडिशनल आजी है हमेशा नहीं हुंदी ठीक है जी त करें लिए जी तब किस तरह इस तरह थे जोड़ी कर रही है डाइवर्जन थे तेंकिंग ये युझे कर रही है डिवर्जंट्ट्र सनस्प्रेशन नियुक्त से रिजेंन होंदे डाइवर्जन्ट थिंकिंग होएगी मिन्स रहाम जेडी कुड़ी है ओ एक क्वास्चन दे कहीं सलब रही है था हूं डाइवर्जन्ट थिंकिंग दे यूजिंग कर रही है ठीक है जी नेक्स्ट आजी अपना अब आकस इस यूज़ फार ता दोस्तों अब आकस इक तना दा सिख्या दे लिए यूज करने वास्ते वर्ता जांदा शीता एज़ेड़ा व्यंतर होंदा इस दे वीच अपां फास्ट कैल्कुलेशन कर दें याजिए प्राइम ने स्कूला ने विच ने उस दे वीच अब आकस ते काफी जोर दीता यांदा बच्चा दी क्याकुलेशन क बच्चे तो कौच्चन पुछे जांदेने क्लास दे वीच ओना दे विच एम केडा नहीं है का जी साथ पहला दोस्तों तुसी एक वर्ड याद रखना नौट होवे या एक्सपेक्ट होवे जा लिस्ट होवे जी ए वर्ड ने जिटे तिन्ने वर्ड ने पेपर दे विच क दोना दे नाला बच्चान दे विच्ट इंट्रस्ट कर रहे हों दा ते क्रियोंस ट्री भी क्रियेट हों दिया जी ऑप्चन बट तू दे विचे मोटिवेट ली बिल्कुल सही है जी जेकर असी बच्चा तो कौच्चन पुछन ने आता ओ इक दुझे नू देखके ता इस दे विचे सातो नौड पुछा गया जी ता ओप्चिन नंबर फोर साड़ा बेल्कुल राइट अंसर होवेगा जी नेक्स्ट क्वास्चन है जी विच ओफ दा फॉलिंग इस दा क्लोज एंडर क्वास्चन ता दोस्तो क्लोज एंडर क्वास्चन हों देने जिना ता सिर्फ एक ही अंसर होंदा है दो टाइप दे होंदेने जी एक क्लोज एंडर क्वास्चन देक ओपनेंडर क्वास्चन क्लोज एंडर क्वास्चन दोस्तो ओंदेने जेना ता तिर्फ एक ही अंसर होवेगा जी ते ओपनेंडर क्वास्चन ओंदेने होंदा क्वास्चन ता प्रण तो न्स दे अंसर आ जैडे बहुत सवे हुए झाव जी तरस दे विचे ऐड़ा मैं नेम इस निशा तर दोस्तो इस दे विच थे तह कोई अपनेंडर क्वेशन नहीं कहते देकि माइन नेम इज निशा था एक क्लोज एंडर क्वेशन आजी तिन क्योंकि यह दा रटांसर होगा एक ही होगा जी ठीक है जी इस टीचर इस टीचिंग अडिशन टू क्लास सेकंड स्टूडेंट्स विच इस दा मोस्ट शूटेबल स्ट्रेटजी टू फॉलो ता दोस्तों एक सेकंड क्लास दिया दे अपका जादे अपका बच्यानू अडिशन सखा रहा है जी उन्हों जोड सखा रहा है तक एड़ा सीता ने को तो नो दो आपल देती तो किन्ने हो जानगे एज जीटे सारे कॉच्छने वर्ड प्रॉब्लम दे वी चार्ज अंदे रे ते अडिशन शूट भी इंट्रीउस थू वर्ड प्रॉब्लम ठीका जी मीज ऑप्चिन नंबर थ्री साधा बिल्कुल राइट अंसर हो जी ठीका जी ऑप्चिन नंबर फोर साधा बिल्कुल राइट अंसर होवेगा जी नेक्स्ट कॉच्छन है जी मैथमेटिक्स पॉजल्स एड प्रैमरी लेवल हेल्प इन तो दोस्तो जीडी मैथमेटिक्स पॉजल हों दिया ने बच्च्छन दी जडी प्रॉब्लम सॉल्व स्किल हों दिया उननों टेस्ट कर दिया में जो बच्चिया नों किन्ना के ग्याना जी हो किसे प्रॉब्लम नों केड़े त्रीके नाल सोख साग देने हो बिल्कुल असी मैथमेटिक्स पॉजल देनाल पता कर सागदे जी ठीका जी ता एस देड़ा राइट अंसर होवेगा